बिहार के वाइरल सोनु कुमार की मदद के बाद अब बिहार की बिटिया सीमा के लिए मदद के हाथ बढ़ाये जा रहे हैं और बॉलिवूट के मसीहा बने सोनु सुध ने अब बिहार के फतेह पूर की एक दिव्यांग बेटी की मदद की है और जो एक पैर से करीब एक किलोमीटर पैदल चलकर स्कूल का सफर तै करती है और जब इस बच्ची का वीडियो वाइरल हुआ तो सोनु सुध ने ट्वीट कर सीमा के लिए मदद के हाथ बढ़ाये हैं बता दे कि यह बच्ची एक पैर से दिव्यांग है लेगिन पढ़ने की ललक ऐसी है कि वह स्कूल तक का सफर एक पैर पर करती है वही सोनु सुध ने बिहार की बेटी के हौसले को देखा तो वह उसकी मदद के लिए खुद को रोक नहीं पाए और वीडियो देखने के बाद सोनु सुध ने तुरंत मदद का ऐलान किया है और उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है अब ये अपने एक नहीं दोनों पैरों पर कूद कर स्कूल जाएगी टिकट भेज रहा हूँ चलिए दोनों पैरों पर चलने का समय आ गया है बतादे कि सीमा गाउं में ही सरकारी स्कूल में पढ़ती है लेकिन सडक हाथसे में वह एक पैर खो चुके है लेकिन सीमा ने अपने होसले को टूटने नहीं दिया सब्सक्राइब करें और अलर्ट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें और हाँ दोस्तों साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिये